तो तिरुपती के प्रसाद को लेकर के बड़ा संग्राम चुड़ा हुआ है वहीं इस बीच अंदरप्रदेश सरकार की उर से इस पूरे मामले की साइटी जाच के आदेश दिये गए है साथ ही साथ ये कहा गया है कि अंदरप्रदेश के जितने भी मंदिर है उन सब की सफाई की जाएगी और इस पूरे मामले के सामने आने के बाद मिश्चित तोर पर एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है क्या भगवान को भी मिलावती प्रसाद दिया जा रहा है और इसकी जाच अब शुरु हो चुकी है तिरुपती बालाजी मंदिर के लड़ू प्रसाद में चर्वी की खबर जब से सामने आई है हर सनातनी आहत है बाला जी का वो हर भक्त जो पिछले कुछ सालों में तिरुपती दर्शन करने गया और वहां का प्रसाथ खाया अब वो यही सोच रहा है कि क्या उसका भी धर्म भरस्ट हो गया अब तो दूसरे तीर्थ स्थलों पर मिलने वाले प्रसाथ को भी श्रद्धालू शक की नजरों से देखने लगे हैं काशिव विश्वनाद से लेकर आयोध्या के हनुमान गड़ी में चड़ाये जाने वाले प्रसाथ की जाच शुडू कर दी गई है वहीं तुरुपती भक्तों की आस्था से खिलवार करने वालों के लिए कड़ी सजा की मांग हो रही है ये जो मिलावटपन है हिंदू सास्थों में तो इसको पाप दहा गया है इसमें बिल्कुल कारवाई होनी चाहिए इसमें कोई दोराय नहीं है तिरुपती के लड़ू प्रसाद में मिलावट ने देश के करोणों हिंदू के आस्था पर आखात किया है और अब तो तिरुपती ही नहीं बलकि देश के दूसरे तीर्थिस्थनों मंदिरों के प्रसाद को भी शक्की निगाहों से देखा जा रहा है ये है लखनों का प्रसद्ध हनुमान सेतु मंदिर इस प्राचीन हनुमान मंदिर में भक्त हनुमान जी को बेसन के लड़ू का भोग लगाते हैं श्रद्धालू मंदिर परिसर के आसपास मौजूद मिठाई की दुकान से ही लड़ू खरीद कर उसे प्रसाद के रूप में चढ़ाते हैं पिरुपती बाला जी के लड़ू में मिलावट की घटना के बाद फूर्ट सेफटी और ड्रग अथॉर्टी की टीम हनुमान सेतु मंदिर के बाहर मौजूद मिठाई की दुकान पर लड़ू की जाच के लिए पहुँच गई अधिकारियों की टीम ने हर दुकान से लड़ू के सेम्पल एकटा किये और उनकी जाच की टीम का बकसत ये जानना था कि कहीं लखनाओ में अशुद लड़ू भगवान को तो नहीं चढ़ाय जा रही हनुमान सेतु मंदिर पर भी FSDA की टीम पहुची थी उसने यहां से सेम्पल लिया और तमाम बड़े मंदिरों में जाके सेम्पल लिये जा रहे हैं और वहां के प्रशाद की जाच की जा रही है फिलाल उस मंदिर प्रमाइसेस में हमें इस वक्त मौझूद है हनुमान सेतु मंदिर है और दूर-दूर से लोग यहां पर दर्शन करने आते हैं नारियल का लड़ू है शायद जिसे यह बना रहे हैं इस वक्त यहां पर उसका काम किया जा रहा और इधर आप देख सकते हैं कि हनुमान जी के आप मंदिर आएंगे और तो आपको बेसन का लड़ू लेना होगा क्योंकि बेसन का लड़ू बड़ा ही प्रिये होता है हनुम लखनाओ के हनुमान सेतू मंदिर में दर्शन के लिए आने वाले भक्त तिरूपती बाला जी के लड़ू में मिलावट से काफी आहत देखे आशकल तो कोई भी चीज ऐसी नहीं लेकिन हाँ प्रिशाद में क्योंकि एक वही तो सबसे उपर है उसको भी नहीं अगर छोड़ा जा रहा है तो फिर एक मन में तो भावनाय आहत होती है यूपी में अब प्रिशासन ही नहीं मंदिर चलाने वाले महंत और पुजारी भी भगबान को चढ़ाय जाने वाले लड़ू प्रसाद की शुद्धा को लेकर गंभीर हो गए है अयोध्या के प्रसिद हरुमान गड़ी मंदिर में भी हरुमान जी को लड़ू का ही प्रसाद चढ़ाया जाता है मंदिर के बाहर मौजूद दुकानों से ही शुद्धालू प्रसाद खरीद कर भोग लगाते हैं लड़ू की शुद्धता और गुरुवत्ता परकने के लिए हनुमान गड़ी मंदिर के संत मिठाई के कारखानों की चांच करने पहुँचे संतों ने खुद ही अलग-अलग कारखानों में पहुँचकर लड़ू बनाने की गुरुवत्ता चांची वारानसी के प्रसिर्ध काशी विश्वनात मंदिर में भी लड़ू प्रसाद ही मिलता है मंदिर परिसर के अंदर ट्रस्ट वारा लड़ू प्रसाद की विक्री की जाती है वारानसी में स्टीम के अगवाई में जांच टीम उसकार खाने में पहुंची जहां लड़ू तयार किये जाते हैं फैक्टरी में मशीन और इंसान दोनों मिलकर लड़ू बनाते हैं प्रशासन ने शुद्धा जांचने के लिए लड़ू के सेंपल को जांच के लिए भेज दिया है बावा विश्वनात पर जो प्रशादम मिलता है उसमें कितना है कितना सद्धा आज भी है ये जो मिलावट पन है जो जिसको हम ये ये बहुत अपवित्र जिसको हम कहते हैं हिंदू सास्त्रों में तो इसको पाप कहा गया है और ये एक इस पर बिचारनी भी से है तिरुपती लड्डू में चर्वी की घटना के बाद से हिंदूों का गुसा अप सरकों पर दिखने लगा है भोपाल में लोगों ने आंधर प्रदेश के पूर्वसियम जगन मुहन ब्रिड्डी के खिलाप प्रदर्शन किया क्योंकि उन्ही के काड़िकाल के दौरान लड्डू में चर्वी पाई गई थी किंद्रिय दूरसंचार मंत्री जोतरादित सिंध्या ने तिरुपती बाला जी के प्रसाद में अशुधता मिलाने के दोश्यों के लिए कड़ी सजा की मांग की है तिरुपती बाला जी के प्रसाद में अशुधता करने वालों को सजा की मांग इसलिए हो रही है ताकि किसी और मंदर के प्रसाद में मिलावट की गलती कोई भूल से भी ना कर सके लकरों से मयूत शुक्ला, बनारस से दिरेश कुमार मिश्वा, भूपाल से राहूल की रिपोर्ट, सी मीडिया